मोहम्मद शमी ने फिटनेस पर दिया बड़ा अपडेट, ऑस्ट्रेलिया सीरीज में खेलने पर भी बोले। न्यूजीलैंड के खिलाफ बेंगलुरु में समाप्त हुए भारत के शुरुआती टेस्ट के बाद उन्होंने नेट पर गेंदबाजी की। इस दौरान उन्होंने पूरे रनअप के साथ बॉलिंग की। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर उसे ऑन कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए यह बताएं कि आप वीडियो कहां से देख रहे हैं ताकि मैं आपको thanks बोल सकूं। साथ ही साथ फेसबुक पेज पर देख रहे फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर करते हुए कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप वीडियो को कहां से देख रहे हैं ताकि आपको भी मैं thanks बोल सकूं। वीडियो को लाइक एवं शेयर करने से आपका कुछ नहीं जाता और हमें यह मालूम चलता है कि हमारी वीडियो कहां कहां देखी जा रही है। साथ ही साथ इससे हमारा हौसला बढ़ता है। आइए चलते हैं अपने टॉपिक पर। भारत के अनुभवी तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी लंबे समय से टीम से बाहर चल रहे हैं। उनके फिटनेस को लेकर काफी अटकलें लगाई जा रही है। अब शमी ने खुद अपनी फिटनेस पर अपडेट दिया है। मोहम्मद शमी ने कहा, उन्हें अब जरा भी दर्द महसूस नहीं हो रहा है और वह अगले महीने शुरू होने वाले ऑस्ट्रेलिया के दौरे के लिए अब भी दौड़ से बाहर नहीं हुए हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ बेंगलुरु में समाप्त हुए भारत के शुरुआती टेस्ट के बाद उन्होंने नेट पर गेंदबाजी की। हालांकि कुछ दिन पहले कप्तान रोहित शर्मा ने खुलासा किया था कि उनके घुटने में सूजन है, जिससे पिछले साल लगी टखने की चोट से उबरने के लिए चल रहा उनका रिहेबिलिटेशन प्रभावित हुआ। गुरुग्राम में यूजेनिक्स हेयर साइंसेस द्वारा आयोजित कार्यक्रम के दौरान इस चौंतीस साल के गेंदबाज ने अपनी क्रिकेट यात्रा के बारे में बात करते हुए कहा, मैंने कल जिस तरह गेंदबाजी की उससे मैं खुश हूँ। मैं इससे पहले आधे रनअप से गेंदबाजी कर रहा था क्योंकि मैं ज्यादा दबाव नहीं लेना चाहता था, लेकिन कल मैंने पूरे रनअप से गेंदबाजी की। पर्थ में बाईस नवंबर से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शुरू होने वाली पांच मैच की टेस्ट सीरीज का जिक्र करते हुए शमी ने कहा, मुझे अब कोई दर्द नहीं है। हर कोई लंबे समय से सोच रहा है कि मैं ऑस्ट्रेलिया सीरीज के लिए जा पाऊंगा या नहीं, लेकिन अभी इसमें थोड़ा समय है। डॉट रोहित ने कहा था कि वह फिटनेस के कारण शमी को महत्वपूर्ण सीरीज के लिए ले जाने के पक्ष में नहीं है।
शमी ने यह भी कहा कि वह मौजूदा रणजी ट्रॉफी में अपने राज्य की टीम बंगाल के लिए कुछ मैच खेलना चाहेंगे। उन्होंने कहा, मेरे दिमाग में सिर्फ यही चीज सुनिश्चित करना है कि मैं फिट रहूं और ऑस्ट्रेलिया श्रृंखला के लिए मैं कितना मजबूत रह सकता हूं। मुझे पता है कि ऑस्ट्रेलिया में किस तरह के आक्रमण की जरूरत होती है। मुझे मैदान पर ज्यादा समय बिताना होगा। शमी ने कहा, मैं इससे पहले कुछ रणजी मैच खेलना चाहता हूं। मोहम्मद शमी चोट के कारण ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 19 नवंबर को 2023 वनडे विश्व कप फाइनल के बाद से भारत के लिए नहीं खेले हैं।